हलो दोस्तों, दोस्तों मैं हूँ आपका दोश शुभम शर्मा और आज मैं आपके लिए TGT Medical Commission Online Classes में एक नया वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें हम बात करने वाले है प्रिविएस येर वन लाइनर कोशन्स की ये वन लाइनर कोशन्स आपके HP TET, HP TGT, HP PGT Commission 2020 में आने वाले हैं तो जरूर देखे का मेरी इस वीडियो को और ये प्रिविएस येर में भी आ चुके हैं ये प्रिविएस येर वन लाइनर कोशन्स हैं जो हम आज डिसकस करने वाले हैं तो ये HP TET और HP TGT, HP PGT Commission में आते हैं तो दोस्तों चलते हैं हमारे आज के बायलोजी के MCQs जो की 10 MCQs जो होंगे वन लाइनर उसके बार में डिसकस करेंगे जो आ चुके हैं जिसके बाद हम इनके ऊपर MCQs भी नेक्स्ट वीडियो में डिसकस करेंगे तो मेरे साथ बढ़ने रहे हैं दोस्तों TGT Medical Commission Online Glasses में तो चलते हैं दोस्तों हमारे वन लाइनर कोश्चन्स की और तो दोस्तों हम सबसे पहले बास करने जारा है आज अज हैबिटेट की हैबिटेट क्या होता है जाहा कोइब जानवर रहता है उसके जिसकी किसी भी जानवर के रहने का स्थान होता है जो वह हैबिटेट कहलाता है जैसे we live on land हम जो human beings है वो land के उपर रहते हैं ठीक है कुछ पानी के अंदर रखते हैं तो वो उनका habitat है वो हमारा habitat है जो हम terrestriate land के उपर रहते हैं वो हमारा habitat है जो aquatic यानि की पानी के अंदर रहते हैं वो उनका habitat होता है तो देखिए दोस्तो अगली जो statement है हमारे habitat के अधार पर वो है हम कोण से होते हैं AQA का मीनिंग वाटो all right is Network में तक इसमल wrinkles की आधर रहेंगे वह क्या होगै आपके AQAटिक कि ऐनियुवटर मीटर यह थो ऑते हैं एक आता है मृटर जो मैरीन जिसमें कि मेरीन मैरीन वाटर जनुकियाल कि सौल्टी वॉटर समुदर्णी पानी जो समुदर मे रहने वाले जानवर होते हैं जैसे Achinoderms होगे या Cartilage Fish होगी ठीके यह सब के सब Merine Animals होते हैं यानि कि Salty Water में रहते हैं यह भी Aquatic Animals के अंतरगत आते हैं ठीके उसके बाद आते हैं दोस्तों Freshwater Freshwater में रहने वाले Organisms जैसे आपका Amoeba, Paramecium, Porn जितने भी और्गनिजम होते हैं इसे फ्रेश वाटर में रहते हैं इसे फ्रेश वाटर कॉन से होते हैं जो पॉंड, स्रीवर्ड, स्ट्रीम, जो जरने वगरा होते हैं इसे जो वाटर मिलता है वो फ्रेश वाटर होता है जो पीने लाइक होता है और जो पीने लाइक नहीं हो सिवार वाले होते जो सी एंपलोONEY रहते हैर यो इसमें इसमें पहा जाते हैं तो दोस्तों चलते हैं घर अगले और आगा की और आबगा तो चलते हैं यह सविक्स करें MAज्ण देखो फस्टनि जैसे कि अर्थ वाम के पास एक आर्गन होता है आगे मुझे पास लगावा जो उसको इसको ब्यूरो करने में मदद करता है ठीक है स्नेक हो गया जैसे राइबिट हो गया यह सब के सब जो है फोसोरियल एनिमल होता हैं जो ब्यूरो के अंदर रहते हैं कि एक गुफा के अंदर रहते हैं गुफा समय लो कि छोटी सी स्वाइल के अंदर वो पाइप लाइन से मना कर रखते हैं जिसके रखते हैं ठीके उसके बाद आते हैं दोस्तों लटकते हैं, monkeys जो होते हैं, वो trees के उपर ही रहते हैं, ठीके, तो वो animals जो होते हैं, वो arboreal animals होते हैं, उसके बाद चलते हैं, दोस्तों, next की और सकेंसोरियल, सकेंसोरियल animals कों से होते हैं, जो animals wall के उपर आते हैं, या rocks के उपर आते हैं, जो wall को climb कर लेते हैं, animals या rocks को climb कर लेते हैं, animals वो क्या होते हैं, सकेंसोरियल animals, जिसमें lizards आते हैं, flying squirrels आती हैं, ये सब जो wall lizards आती हैं, ये सारे सारी सकेंसोरियल होती है, ठीके, त दोस्तो ओर्जी और फृकर डानिमलस वन होटों सबस्ते सब्सक्राइब ज़ेसे इंसेक्स वोगे आयर में उड़ते रहे तो वो आपके टोस्त होगे एरेल डानिमल्स व kız ऐते हैं जो आपके fast runners होते हैं, जो तेज भागने वाले animals होते हैं, जिसमें horse भी आता है, rabbit भी आता है, loin भी आता है, एक tiger भी आता है, ठीक है, about 400 km चल जाता है, शायद यहां तक idea इतना estimate है, इतना जाल चल जाता है, तो इस चीज़ के बारे में ध्यान दे, ठीक है, अब चलते हैं, दोस्तो, on the basis of feeding, on the basis of feeding, animals किस तरह से रहते हैं, देखो, feeding क्या होता है, खाने की, क्या-क्या खाते हैं, animals, ठीक है, उन चीजों के बारे में करेंगे, हम बात, तो first है herbivorous, herbivorous को आपको पताईए कि herbs, herbs क्या होता है, green leaves, ठीक है, जो green leaves खाते हैं, वो आपके herbs होंगे, ठीक है, ये क्या करते हैं, eat करते है vegetable food को, जैसे cow होगी, buffalo होगी, sheep होगी, goat होगी, ये सब क्या होते हैं, आपके herbivorous होते हैं, जो green plants को खाते हैं, ठीक है, उसके बाद चलते हैं दोस्तों कार्णीवारस पे, कार्णीवारस कौन से होते हैं, जो इंद अपन एनियमल फूड को खाते हैं, यह कि आनिमल को कहते हैं, जैसे फ्रॉग हो गए, लॉइन अगर ताइगर हो गया, यह सब क्या करते हैं, मास कहते हैं, ठीके, उसके बाद आते हैं, ओमनी व उसके बार आते हैं, दोस्तों, Sengi Voros. Sengi Voros पूछा गया था एक बार, TGT Medical Commission में. Thugis. Sengi Voros क्यों होते हैं? जो blood eaters होता है, जो blood feed upon blood of other animals, जो blood eaters होते हैं, वो आपके Sengi Voros होते हैं, जैसे जूएं होती है, लीच वगरा. Thugis. Bad bug होता है. Thugis. जिसको बोलते है कन खुजरा क्या करता है वह आपका क्या बोलते हैं ब्लेड को सक करता है होस्ट की बॉड़ी से ठीक है अब फ्रूगी वोरस होते हैं जो फ्रूट को खाते हैं जैसे फ्लाइंग फॉक्स हो गया या पैरट हो गया या कोई भी बर्ड हो गया बर्ड भी जो है को खा लेते हैं तो फ्रूगी वर्वरस के अंतरगत आते हैं उसके पाँ आते हैं दोस्तों सेप्रो ऐ स्टेहिं वो एक ef वम और डभी और अट को खाते चैसे ब्यक्तिर्य और शर्ड यां वह लग जाते हैं तो विन सक्ँब्स ولاड ऑकनिकमाटर को खाते हैं ठीक आप चलते हैं नेक्स्ट की और फिर आते हैं दोस्तों कोप्रोफेगस कोप्रोफेगस होते हैं जो आपके फेसिस को खा लेते हैं फेसिस यानि कि जो आपका एक्स क्रेटरी प्रोडक्ट होता है उसको खा लेते हैं थिके अब एक्टिवीटी के अधार पर हम एनिमल को देखते हैं एक्टिवीटी के अधार पर ठीक है फास्टेट योयार नल स्टक मतलब होता है कि जो जानवर डे टाइब पर एक्टी अधिव होता है यानि कि day time पर active होते हैं, दूसरे है nocturnal, nocturnal का मतलब है कि जो night time पर active होंगे, जैसे owls होते है, रात को उल्लू सोता नहीं है, ठीक है, उसका मतलब या कि वो active होता है night के समय पर, रात के समय पर, या cockroach होते हैं, ठीक है, तो वो रात को active होते है नाइट के समय तो उसको बोलते है नॉक्टर्नल ठीक है उसके बाद है दोस्तो ओरोरल का मतलब है एक्टिव डूरिंग डॉन डॉन यानि कि जब रात खतम होगी और सुबा स्टार्ट होगी यानि कि सुबा का समय जो होगा छे साड़े छे बज़े का समय जिस ताइम रात खत ओर्गनिजम सुबा के समय डॉन टाइम पर एक्टिव होंगे वह और ओर्गनिजम होंगे जो इसमें ग्रे हैरॉन होते हैं ठीक है उसके बाद है दोस्तों वेस्परल वेस्परल होते हैं जो डस्क टाइम पर यानि कि शाम के समय पर जो एक्टिव होंगे यानि कि जब दिन चिप रहा होगा और रात हो रही होगी तो जो उस समय organisms active होगे वो होगे आपके वेस्परल औरगनेजम सी इसमें example आपका smallному albets small बैट उसके इंतरकत आते हैं उसके बाद है क्रिकास्कॉलर क्रिकास्कॉलर वो जानवर होते हैं जो active होते हैं सुबा के समय बी और शाम के समय पे भी साथ है कि क्रीपस्कुलर वो होते हैं जैसे राधीट घृबिट्स में आपका जो दोनों समय पर अक्टिव अधा सुबchnー के समय पर और स्कार्ब के समय पर अक्टिव होते हैं ठीक है इसके बाद चलते हैं दोस्तोंBaby शचर детей सिस्टम पर सटोन सुसमों जो है वो दो तरह होता है एक उपन टाइप होता है कि उपन टाइप के होता है नोम पन टाइप होता है दोस्तों कि उसह contest blood है वो blood vessels मेंसे नहीं कम होती है याने कि arteries veins और capillaries नहीं होती है तो उससे क्या होता है कि जो blood का flow होता वो slow जाता है और pressure भी low जाता है और वहाँ पर क्या होता है कि direct exchange हो जाता है blood और body के बीच में relation ठीक है तो open circulator system वो होता है जिसमें blood vessels नहीं होती है arteries veins वगरा नहीं होती है और blood जो है वो shrink करता रहता है फुआरे की तरह ठीक है और उसकी वजह से slow speed होती है blood flow की और low pressure हो जाता है इसमें body और blood के बीच में direct exchange material होता रहता है ठीक है उसके बाद चलते हैं दोस्तों closed circulatory system पे closed circulatory system वो होता है जिसमें blood जो है flow करेगा blood vessels में arteries veins और capillaries में ठीक है जैसे human beings होता है उसमें क्यों होता है एक oxygenated blood ले जाएगा दूसरी oxygenated blood carry करेगी ठीक है तो इसके बारे में जनरली बाद में बात करेंगे अभी हमने थोड़े से points और करने हैं तो उसके बाद देखते हैं दोस्तों protendrous क्यों होता है जब किसी भी organism में test जो है पहले मैचियोर हो जाएगी ऑवरेज तो वह protendrous condition होते है जैसे की आपका लीच में होता है और अर्थवों में होता है इनमें क्यों होता है कि मेलsk वहर्म आती है वह पहले मैचूर हो जाती है फीमेल से तो उसके बाद दोस्तों प्रोटोगाईनस कंडिशन कोषी है प्रोटोगाईनस कंडिशन वह मतलब होती है जब यार्मिben भाग मतलब होता है पहले या यानि मतलब फीमेल से डा Soci तो आवरीज उसमें फर्स्ट मैचूर हो जाती है तेंस तस्काइफा और हर्ड मैनिया में यह चीज प्रोटोगाइलस कंडिशन होती है ठीक है उसके बाद चलते हैं दोस्तो हर्माफ रोडाइट क्या होता है बाई सेक्च्ट और मोनोडिश घर्म फ्लाइड होता है जहां पर G6 के पास्थ एनिमल में दो टैप केॷिए था जैसे खोहां में होता है प्सक्राइब हमदय करें मोनड़ा होता है या? पनीड़ाइब होता है जिसमें निठा пока करें दुधारा की आरम की आलिमल ठीके, उसके बार Unisexual, Unisexual जो हते लिकाम, यानि कि Sexist जो दोनों जो है वह separate होता है, यानि कि Male अलग होता है यानि कि Female अलग होता है, जैसे कि Human Being होता है, यानि कि Female अलग है और Male अलग है ठीके तो इस चीज़ को याद रख लें, Unisexual और ele with Bisexual में Different तो इस चीज़ को याद रख लें उसके बात दोस्तों हम बत करते हैं पोई कीलो थर्मल coral & ऐनिमल्स वह पासे हैं जो कॉर्ड बॉड़ड़ी ऺड़र्म सोते हैं यह फिर एक्टो थर्म Irish Healthiatr अपने टेंपरेचर उनका जो बाडी टेंपरेचर को के इसाठ्क डा फाल मक्र शबया गुन्हें दूब दू वास्डा अइनुरहाः जर्माग है वे तो स्ट उतने में आइनिब्ण घरिजर बादा इसे यह वो जमीन के निचे चल जाता है ठीक है विंटर स्लीप करता है जिसको बोलता है हाइबर्नेशन उसके बाद दोस्तो होमियो थर्मल होता है जो वाम ब्लेड़िड एनिमल्स होते हैं एंडो थर्मिक एनिमल्स जो किसी भी टेंपरेचर को टोलरेट कर लेते हैं या फिर उनक मैंने इतना कुछ पॉइंट से प्रिवेस यर वन लाइनर कोशन किये हैं तो अगर दोस्तों नहीं समझाए हो तो माफ कीजेगा और मेरे वीडियो को देखते रहेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब शेर और लाइक कीजेगा जरूर धन्यवाद दोस्तों